गुड मॉर्निंग दोस्तों, उम्मीद करता हूं आप सभी खैरियत से होंगे। इस वीडियो में हम बात करेंगे बाईजूस झारखंड टी ट्वेंटी के बारे में, जो कि मैच होने वाला है DUM vs DHA के दरमियान। प्यारे दोस्तों, दोनों टीम्स के बारे में हम आपको डिटेल में जानकारी देंगे, प्लेयर स्टेटस और top class captain vice captain options for head to head small league grand league और बहुत सारी इंफॉर्मेशन आपके साथ शेयर करेंगे। आप दोस्तों बने रहिए हमारे साथ। प्यारे दोस्तों, इस मैच के फाइनल अपडेटेड टीम्स आपको हमारी टेलीग्राम चैनल पर मिलेंगे, जिसके लिंक आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। प्यारे दोस्तों, दोनों टीम्स के हवाले से अगर हम बात करेंगे तो पिछले साल यानी ईयर 2020 में दोनों टीम्स ने दोस्तों झारखंड टी ट्वेंटी में क्या किया वो आपको बताएंगे। दोस्तों, जो DHA की टीम है इन्होंने पिछले साल 10 मैच में 7 मैच विन किए, जबकि दोस्तों DUM ने पिछले साल 10 मैच में दोस्तों 5 मैच विन किए। तो दोस्तों DUM की टीम फाइनल में भी पहुंची थी। यहाँ पर ज़्यादा स्ट्रॉन्ग टीम की बात करेंगे तो DHA की टीम दोस्तों आपको ज़्यादा स्ट्रॉन्ग टीम देखने को मिलेगी। अगर आप स्मॉल लीग हेड टू हेड खेलना चाहते हो तो इनके प्लेयर्स के साथ थोड़ा मतलब आपको ज़्यादा लेने पड़ेंगे, फोकस ज़्यादा करना पड़ेगा इसके इस टीम पर। दोस्तों साथ ही साथ अगर आप हमारा संडे गिव अवे जीतना चाहते हो तो हर संडे के दिन हमारी तरफ से फाइव गिव अवे विनर्स को मिलता है free of cost Paytm cash. Paytm cash जीतने के लिए सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करना कंपलसरी है, वीडियो को लाइक और एक प्यारा सा कमेंट करना पड़ेगा और आपको मिलेगा हमारी तरफ से free of cost Paytm cash. तो दोस्तों अब हम बात करेंगे ग्राउंड रिपोर्ट के हवाले से। तो ग्राउंड रिपोर्ट ये रांची में मैच खेला जाएगा। जो यहाँ पर दोस्तों टॉस जीतेगा वो पहले बैटिंग करने के बारे में सोचेगा, क्योंकि यहाँ पर पहले बैटिंग जो करता है वही दोस्तों ज़्यादा बार जीत चुका है। और एवरेज स्कोर की बात करेंगे तो 130 प्लस रहता है दोस्तों यहाँ का एवरेज स्कोर। और आ, बात करेंगे दोस्तों दोनों टीम की बेस्ट टीम की, तो वो मैं आपको बता चुका हूँ कि कौन सी टीम बेस्ट है और जो भी टीम दोस्तों टॉस जीतेगी वो पहले बैटिंग करने के बारे में ही सोच सकती है। तो चलिए अब हम डायरेक्ट आपको प्लेयर स्टेटस दिखाएंगे और उसके बाद आपके साथ साथ हम दोस्तों एक super class grand league team को भी दोस्तों आ, बनाएंगे। मेरे प्यारे दोस्तों, सबसे पहले हम बात करेंगे टीम DUM के बारे में। DUM का दोस्तों ये जो यहाँ पर आपको प्लेयर्स का स्टेटस देखने को मिल रहा है, तो DUM के बारे में सबसे पहले हम आपको जानकारी देंगे कि इनकी तरफ से कौन से प्लेयर्स बेस्ट है और किस किस प्लेयर का क्या स्टेटस है। तो दोस्तों इनकी तरफ से सबसे पहले आपको प्लेयर जो कि ऑलराउंडर प्लेयर है अक्षत जैन देखने को मिलेंगे। ये एक बेहतर प्लेयर है, अभी तक थर्टी मैचेस खेल चुके हैं टी ट्वेंटी मैच झारखंड के। दोस्तों अगर देखे जाए झारखंड टी ट्वेंटी लीग के, जिसमें से दोस्तों इसने 28 मैच में बैटिंग की, 30 मैच खेले, 28 में इनकी बैटिंग आई और 521 रन का स्कोर किया, यानी 520 तकरीबन स्कोर किया। हाईएस्ट स्कोर की बात करेंगे तो सिर्फ 21 इसका हाई स्कोर आया, क्योंकि ये ऑलराउंडर डिपार्टमेंट में आपको मिलेगा, ये ज़्यादा बैटिंग करता नहीं है।
प्यारे दोस्तों ये एक ऑलराउंडर है, ये आपको विकेट के विकेट भी निकाल के देगा, इसने सबसे ज़्यादा विकेटें भी ली है, वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। अर्नव सिन्हा की बात करेंगे 12 मैच, तो अगर हम बात करेंगे इसने 12 मैच खेले, 12 में बैटिंग की, तकरीबन दोस्तों इसने 250 रन का स्कोर किया है और 54 इसका हाई स्कोर रह चुका है। बानू आनंद की बात करेंगे, इसने 11 मैच खेले, 11 में बैटिंग की, 180 तकरीबन इसने हाई स्कोर किया है और 29 दोस्तों इसका हाई स्कोर रह चुका है। अवीश कुमार ने 9 मैच खेले, 8 में बैटिंग की, 150 इसने भी तकरीबन स्कोर किया, 48 इसका हाई स्कोर है। शिवम रैना, शिवम राय, इसने 9 मैच खेले, 8 में बैटिंग की, 111 दोस्तों टोटल स्कोर किया, 48 इसका हाई स्कोर है। विवानंद तिवारी की बात करेंगे, 11 मैच खेले, 11 में बैटिंग की, 95 टोटल स्कोर किया, 34 इसका हाई स्कोर रह चुका है। अमित गुप्ता ने 6 मैच खेले, 6 में बैटिंग की, टोटल 76 स्कोर किया, 37 हाई स्कोर रह चुका है इसका। और यहाँ पर अजय सोनू की बात करेंगे, 17 मैच खेले, 11 में बैटिंग की, टोटल 50 रन का स्कोर किया और 21 रन हाईएस्ट स्कोर इसका है। अब दोस्तों यहाँ पर आपके लिए बेस्ट प्लेयर्स की बात करेंगे कि कौन कौन से हैं बेस्ट प्लेयर्स। तो दोस्तों यहाँ पर ये दोनों प्लेयर्स आपके लिए बेस्ट रहने वाले हैं, अवीश कुमार और शिवम राय। और उसके बाद दोस्तों अगर देखा जाए तो यहाँ पर मोहित राय, मोहित कुमार आपके लिए बेस्ट रहेंगे और साथ ही साथ दोस्तों अक्षय जैन और यहाँ पर अर्नव सिन्हा दोस्तों बेस्ट रहेंगे। अब दोस्तों DUM की तरफ से जो इंपॉर्टेंट बॉलर्स है जो कि आपके लिए दोस्तों कंपलसरी रह, रहेंगे, जिनको लेना पड़ेगा तभी आपका टीम बेस्ट बन सकता है। तो दोस्तों अक्षित जैन जो कि यहाँ पर आपको सबसे ऊपर देखने को मिला, वही यहाँ पर भी आपको सबसे ऊपर देखने को मिलेगा। इसने दोस्तों अभी तक सबसे ज़्यादा विकेटें ली है, रन तो इसने कम ही बनाए थे, वो मैंने आपको दिखा दिया कि ट्वेंटी शायद इसका हाई स्कोर था, ट्वेंटी टू। तो यहाँ पर इसने थर्टी मैच खेले हैं, ट्वेंटी एट मैच में दोस्तों बॉलिंग की है, एक सौ अठारह ओवर किए और तीन बॉल्स, टोटल दोस्तों थर्टी नाइन विकेट्स निकाले। तो काफ़ी बेहतरीन बेहतरीन प्लेयर है। यानी दोस्तों देखा जाए टोटल एट मैच ट्वेंटी एट मैच में इसने बैटिंग की, बॉलिंग की और थर्टी नाइन विकेट्स निकाले। यानी पर मैच दोस्तों ये एवरेज के हिसाब से देखा जाए तो विकेट निकाल के देगा आपको, एक से ज़्यादा विकेट निकाल सकता है। अजय सोनू, अजय सोनू ने दोस्तों सत्रह मैच खेले, पंद्रह में बॉलिंग की और ट्वेंटी टू विकेट्स निकाले। विवानंद तिवारी ने दोस्तों बीस विकेट निकाले, सोनू सिंह ने ग्यारह, रोहित सिंह ने पाँच, अमित गुप्ता ने पाँच विकेट और यहाँ पर निशांत कुमार ने तीन, दो यहाँ पर शिखर ने दो और अशरफ, जुनैद अशरफ ने दोस्तों दो विकेट निकाले हैं। तो यहाँ पर देखा जाए आपके लिए बेस्ट बेस्ट कौन सा है, अक्षित जैन तो आपने पहले ही ले लिया है, सोनू है और विवानंद तिवारी है, ये दो बॉलर्स दोस्तों यहाँ से इनकी तरफ से आपके इंपॉर्टेंट रहेंगे। बाकी दोस्तों आप चाहो अपने हिसाब से किसी भी प्लेयर के साथ जा सकते हो। बात करेंगे दूसरे टीम की दोस्तों जिसका नाम है DHA। इन्होंने पिछले साल दस मैच में सात मैच विन किए थे। ये भी दोस्तों एक सुपर क्लास स्ट्रांग टीम है। तो दोस्तों ये जो टीम है इनका नाम मैं पहले यहाँ पर लिख के रखूँगा, शायद आप में से कोई नोट कर रहा होगा या कोई टीम बना रहा होगा। ये DHA की DHA प्लेयर्स का स्टेटस है। तो दोस्तों अन्य अनी बर चितारजी ये जो प्लेयर है ये इनकी तरफ से इंपॉर्टेंट प्लेयर है, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्योंकि ये ऑलराउंडर है। 21 मैच इसने खेले हैं, 19 मैच में बैटिंग की, 600 रन स्कोर किए, 78 इसका हाई स्कोर है, यानी बैटिंग से भी काफ़ी ज़्यादा कंट्रीब्यूट करेगा। कुशाल सिंह की बात करेंगे, 33 मैच खेले, 26 में बैटिंग की, टोटल 404 का स्कोर किया, 50 रन इसका हाई स्कोर है। निज़ाम सिद्दीकी ने 11 मैच खेले, 11 में बैटिंग की, 280 तकरीबन इसका हाई स्कोर है, 48 दोस्तों टोटल स्कोर है, 48 इसका हाई स्कोर है। सत्या सीतू ने 11 मैच खेले, 10 में बैटिंग की, तकरीबन 200 टोटल स्कोर किया, 57 हाई स्कोर है। वही जाई प्रकाश यादव, इसने 12 मैच खेले, 9 में बैटिंग की और 107 का स्कोर किया टोटल स्कोर और 33 इसका हाई स्कोर है। शिली राज की बात करेंगे, इसने 11 मैच खेले, 9 में बैटिंग की, 97 टोटल स्कोर, 56 हाई स्कोर। और आर्यन होडा की बात करेंगे, 6 मैच खेले, 6 में बैटिंग की, 83 टोटल स्कोर, 61 हाई स्कोर। युवराज कुमार ने 9 मैच खेले, 7 में बैटिंग की, total 50 score, high score, total 50 score, high score 40। Vikas Kumar ने दोस्तों 6 मैच खेले, 5 में बैटिंग की और यहाँ पर 43 टोटल स्कोर किया और 20 दोस्तों इसका हाई स्कोर है। बेस्ट प्लेयर्स की बात करेंगे जो आपके लिए इस मैच में बेस्ट रह सकते हैं, वही दोस्तों पहला ऑप्शन, दूसरा ऑप्शन, तीसरा ऑप्शन, ये दोनों ऑप्शन ठीक है। और उसके बाद आप चाहो तो इन दोनों में किसी एक को पिकअप कर सकते हो, लेकिन पहले तीन दोस्तों बिल्कुल आपके लिए कंपलसरी है। बात करेंगे दोस्तों यहाँ पर DHA के इंपॉर्टेंट बॉलर्स के बारे में, जो DHA की तरफ से इंपॉर्टेंट है। कुशाल सिंह दोस्तों इनकी तरफ से इंपॉर्टेंट प्लेयर है, 33 मैच खेले, 26 में बॉलिंग की, अभी तक 18 विकेट ले चुका है। अभिषेक यादव ने 14 विकेट निकाले, जय प्रकाश यादव ने 12 विकेट निकाले और यहाँ पर अरुण कुमार ने दोस्तों 9 विकेट निकाले, विकास कुमार ने दोस्तों 8, वही अनु अनिर्बन जान दोस्तों इसने 4 विकेट और अभिषेक चौधरी ने दोस्तों 3 विकेट निकाले। तो दोस्तों अब मैं आपके सामने ही एक सुपर क्लास ग्रैंड लीग टीम को बनाऊंगा और फाइनल टीम्स आपको टेलीग्राम पे मिलेंगे। तो चलिए वापस चलते हैं ड्रीम इलेवन पर। तो चलिए दोस्तों अब मैं आपके सामने ही एक super class grand league team का आपको मतलब प्रीव्यू दिखाऊंगा। तो दोस्तों यहाँ पर प्रीव्यू दिखाने से पहले मैं आप सभी से एक प्यारे सी रिक्वेस्ट करूंगा, मेरे प्यारे दोस्तों, जिगर के टुकड़ों, अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों प्लीज़ एंड प्लीज़ सब्सक्राइब का बटन दबा दे और बेल की घंटी को भी दबा दे, ताकि जब भी हम कोई नया वीडियो अपलोड करें आपको उसकी नोटिफिकेशन तुरंत मिलती रहे। और मुझे उम्मीद है कि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया होगा। यहाँ पर दोस्तों निज़ाम सिद्दीकी के साथ मैं जाऊंगा। उसके बाद दोस्तों बैटिंग डिपार्टमेंट की बात करेंगे तो अजय सिन्हा यहाँ पर ठीक रहेंगे और साथ ही साथ दोस्तों सीतू के साथ आप जा सकते हो, आर्यन होडा के साथ जा सकते हो, लेकिन फिलहाल हम दोस्तों एस शिखर के साथ जाएंगे और आर सिंह को हम लीव करेंगे यहाँ से। इनकी तरफ से एस सीतू के साथ में जाऊँगा या फिर आप चाहो तो आर्यन होडा के साथ जा सकते हो, आपको सस्ते क्रेडिट में मिलेगा। अगर क्रेडिट प्रॉब्लम आगे हुई तो हम इसको अपनी टीम से चेंज करेंगे। वही दोस्तों आर्यन यादव के साथ यहाँ पर जाएंगे।
ये भी एक अच्छे खासे प्लेयर है और आपके साथ हम स्टेटस भी कर चुके हैं डिस्कस। मोहित कुमार की बात करेंगे, इसको भी हम डिस्कस कर चुके हैं। एस राज आप चाहो तो इसके साथ जा सकते हो। अजय जैन की बात करेंगे, इसके साथ जा सकते हो। ए चितरजी, सिर्फ दो परसेंट लोगों ने इसको लिया है, लेकिन सुपर क्लास प्लेयर है, इसको मिस नहीं करना है। फिलहाल यहाँ पर हमने तीन ऑलराउंडर्स को लिया है। अगर क्रेडिट प्रॉब्लम हुई तो हम किसी न किसी प्लेयर को फिर ड्रॉप करेंगे। जय प्रकाश यादव, इसको हमने अपनी टीम में पिकअप कर लिया है। और उसके बाद अगर हम बात करेंगे यहाँ पर वी आनंद की, तो वी आनंद के साथ आप जा सकते हो। तिवारी भी यहाँ पर है, एक अच्छे खासे प्लेयर, उसके साथ भी जा सकते हैं। एस कार सिंह की बात करेंगे दोस्तों, हम यहाँ पर इसके साथ भी जाएंगे क्योंकि हमारे पास क्रेडिट है इस वक्त। सोनू की बात करेंगे, सोनू के साथ आप जा सकते हो, ये भी अच्छा है। विवानंद आनंद, तो इसके साथ हम जाना चाहेंगे, लेकिन फ़िलहाल हम देखते हैं कि यहाँ पर कोई बेस्ट प्लेयर ना मिले। आर्यन चौधरी, इसके साथ भी आप जा सकती हो, ये भी आपको खेलते हुए नज़र आ जाएगा। यहाँ पर लिस्ट भी हम देख रहे हैं साथ साथ। आ, लेकिन दोस्तों यहाँ पर हम वी आनंद के साथ फिलहाल जाएंगे और और एक ऑलराउंडर हम ले सकते हैं। अजय राज को ले लिया, पिकअप कर लिया। तो अब हम टीम का प्रीव्यू देखेंगे कि ये टीम कैसा दिख रहा है। तो इस टीम में देखा जाए तो ज़्यादातर DHA की तरफ से प्लेयर आए हैं। ये पिछले साल भी दोस्तों चैंपियन रह चुकी है, इसने सात मैच पिछले साल जीते हैं और इस टीम ने दोस्तों फाइनल भी खेला है, वहाँ से भी ये लॉस करके आई है। बेहतर यहाँ पर कैप्टन की बात करेंगे, चितार जी आपके लिए कैप्टनसी के लिए ठीक रहेंगे। कुशोल कुशाल दोस्तों यहाँ पर और एक प्लेयर है कुशाल सिंह, उसके साथ भी जा सकते हो, वो भी बेहतर प्लेयर रहेंगे आपके लिए। कुशाल सिंह शायद हमारी टीम में नहीं आए हैं। यहाँ पर निज़ाम सद्दी की कैप्टनसी के लिए ठीक रहेंगे, शिखर कैप्टनसी के लिए ठीक रहेंगे। और एक प्लेयर मैं आपको दिखाऊंगा दोस्तों जिसका नाम है कुशाल सिंह। यहाँ पर अभी दिख नहीं रही है कुशाल सिंह कहाँ पर गए। कुशाल सिंह के के नाम से आएंगे, कुशाल सिंह ये रहा दोस्तों पहला ये ऑप्शन, ये कुशाल सिंह, आप इसके साथ भी जा सकते हो, ये भी बेहतर प्लेयर है, सिर्फ ट्वेंटी परसेंट लोगों ने इसको पिकअप किया है। तो प्यारे दोस्तों फिलहाल आप यहाँ से हमें दीजिए इजाज़त, हम best and best as my level, तो मैं आपको टीम्स टेलीग्राम पे भेज दूंगा। फिलहाल यहाँ से आप दीजिए इजाज़त, हैव ए गुड डे।